गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega India में। आज हम लेकर आए हैं भारतीय संविधान के महत्वपूर्ण प्रश्न का भाग तीन। अगर आप इस चैनल पर नए हैं या अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि कोई भी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं प्रश्न संख्या एक। संसद की निम्नलिखित स्थायी समिति में से किसमें राज्यसभा के सदस्य नहीं होते हैं? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, प्राकलन समिति। देखिए लोक लेखा समिति में कितने सदस्य होते हैं? लोक लेखा समिति में भी बाईस सदस्य होते हैं, जिसमें से क्या होता है, पंद्रह लोकसभा से होते हैं और सात राज्यसभा से होते हैं। प्राकलन समिति की बात करते हैं तो प्राकलन समिति में कितने सदस्य होते हैं? तीस सदस्य होते हैं, और जो कि जो सब किससे होते हैं? सब सिर्फ और सिर्फ लोकसभा से होते हैं। और इन सबों का कार्यकाल कितना होता है? एक वर्ष के लिए होता है, और इनका कार्यकाल मई में स्टार्ट होता है और तीस अप्रैल को समाप्त हो जाता है। ठीक है, अब बात आप करते हैं सार्वजनिक उपक्रम समिति का। तो सार्वजनिक उपक्रम समिति में भी बाईस सदस्य होते हैं, जिसमें पंद्रह लोकसभा से और सात राज्यसभा से, और कोई भी मंत्री इस समिति का सदस्य नहीं होता है। कोई भी मंत्री जो होता है वो इस समिति का सदस्य नहीं होता है। ठीक है, अब बात आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की ओर। क्वेश्चन नंबर सेकंड है हमारा, योजना आयोग का प्रस्ताव किसने और कब प्रस्तुत किया था? तो योजना आयोग का प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया था? तो इसका सही उत्तर है वो है option number A, John Mathai. योजना आयोग जो था वो कब समाप्त कर दिया गया? योजना आयोग को अब हमारी कंट्री में समाप्त कर दिया गया है कब से? पंद्रह अगस्त दो हज़ार चौदह से। पंद्रह अगस्त दो हज़ार चौदह से स्टार्ट करके इसके जगह पर क्या लाया गया? एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह से नीति आयोग लाया गया। क्या लाया गया? नीति आयोग। और ये नीति का फुल फॉर्म क्या होता है? National institute for transforming India. और इस नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं? जो भी हमारे कंट्री के पीएम रहेंगे वो इसके अध्यक्ष होंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड। संयुक्त राष्ट्र का संयुक्त राष्ट्र की स्थापना दिवस किस दिन था? तो इसका जो सही ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर बी, जो कि है चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस। अब देखिए यूएन की अगर बात करते हैं संयुक्त राष्ट्र का, तो इसको बोला जाता है यूनाइटेड नेशन, और इसमें वर्तमान में देशों की संख्या कितनी है? एक सौ तिरानवे है। और जो सबसे लास्ट कभी-कभी पूछा जाता है कि सबसे लास्ट में कौन ऐड हुआ है, तो ये जो एक सौ तिरानवेवां देश है इसका वो कौन है? दक्षिणी सूडान। ठीक है, और इसका जो मुख्य हेडक्वार्टर है यूएन का, हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यूयॉर्क में।
ठीक है, और एक क्वेश्चन और इससे रिलेटेड एक चीज पूछा जाता है कि संयुक्त राष्ट्र कहाँ स्थित है, तो ये कौन से द्वीप पर स्थित है, तो ये क्वेश्चन एक और है, तो इसका आंसर हो जाएगा मैनहट्टन द्वीप पे। कहाँ? मैनहट्टन द्वीप पे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्थ। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ है? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ है? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय सबको पता है कि द हेग में है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? द हेग में। ठीक है, और द हेग कहाँ है? नीदरलैंड, नीदरलैंड। ठीक है, अब आइए सबसे पहले देखते हैं कि इटली में किसका किसका है। तो इटली में अगर हम बात करते हैं तो F O, F A O जो कि क्या कहा जाता है, संयुक्त राष्ट्र एवं कृषि संगठन। उसके बाद क्या, I F A D अंतर्राष्ट्रीय कृषि विज्ञान केंद्र, ये सब किसमें है? इटली में है इसका हेडक्वार्टर। अब आते हैं दूसरा जिनेवा। जिनेवा में बहुत सारे मोस्टली हैं जिनेवा में, जैसे कि डब्ल्यू एच ओ हो गया, डब्ल्यू टी ओ हो गया, डब्ल्यू एम ओ हो गया, I L O हो गया। ये सबके कहाँ हेडक्वार्टर हैं? सबके हेडक्वार्टर होंगे जिनेवा में। और पेरिस की अगर बात करें तो पेरिस में किसका है? यूनेस्को का। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। भारत के संविधान का निर्माण एक संविधान सभा द्वारा किया गया जिसकी स्थापना किसके द्वारा की गई? तो इसका सही आंसर होगा को ऑप्शन नंबर डी जो कि है कैबिनेट मिशन योजना 1946 के अंतर्गत की गई थी। देखिए कैबिनेट मिशन योजना के कभी-कभी ये भी आते हैं कि सदस्य कितने थे, तो इसके सदस्य कितने थे? तीन थे। कौन-कौन? एक तो थे sir Stafford Cripps, second one थे लॉर्ड पैथिक लॉरेंस और तीसरे कौन थे? ए बी अलेक्जेंडर। ठीक है, अच्छा एक क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि भारत के संविधान सभा की रचना हेतु संविधान सभा का सर्वप्रथम विचार कहाँ आया था? तो सर्वप्रथम जो विचार दिया था वो किसने दिया था? स्वराज पार्टी ने। सर्वप्रथम विचार दिया था स्वराज पार्टी में, पार्टी ने, और कब? 1924 में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स। संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई? संविधान सभा की जो प्रथम बैठक हुई थी ये हुआ था 9 दिसंबर को, यानी जो हमारा सही ऑप्शन होगा वो होगा 9 दिसंबर 1946। अब देखिए संविधान सभा का अगर गठन पूछा जाए तो गठन हुआ था 6 दिसंबर को, गठन हुआ था 6 दिसंबर को, पहली बैठक हुई थी 9 दिसंबर को। और यही पहली बैठक में क्या हुआ था, जो सच्चिदानंद सिन्हा थे उनको क्या बना दिया गया था, अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया था। तो अगर अस्थायी पूछा जाएगा तो सच्चिदानंद सिन्हा होंगे। लेकिन फिर 11 दिसंबर को ही डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को क्या बना दिया गया, अस्थायी अध्यक्ष बना दिया गया। एक क्वेश्चन और इससे पूछा जाता है कभी-कभी कि संविधान सभा में महिला सदस्यों की संख्या कितनी थी, तो संविधान सभा में जो महिला सदस्यों की संख्या थी वो कितनी थी, 15 थी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन। संविधान सभा संविधान के 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को पारित किए जाने के साथ संविधान के कौन से प्रावधान तुरंत लागू कर दिए गए? अच्छा देखिए, ये चीज़ तो है ही कि संविधान सभा पारित हो गया था कब? पारित हो गया था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, लेकिन लागू कब किया गया? 26 जनवरी 1950 को। तो जो मूल हमारा संविधान है इसमें कितने अनुच्छेद हैं? मूल संविधान में है तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद। तो जो तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद है इसमें से पंद्रह जो अनुच्छेद ऐसे थे इनको 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ही लागू कर दिया गया था, और बाद बाकी जो रिमेनिंग बचे उनको कब कर दिया गया था? 26 जनवरी 1950 को। ठीक है, और जो ये पंद्रह अनुच्छेद थे इसी पंद्रह अनुच्छेद में चुनाव संबंधी प्रावधान भी था, नागरिकता प्रावधान भी था और अंतरिम संसद संबंधी प्रावधान भी था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी प्रावधान। आइए अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर एट। संविधान को 26 जनवरी के दिन ही लागू करने का निर्णय क्यों किया गया? आखिर 26 जनवरी 1950 को बन के तैयार हो गया था, लेकिन उसको लागू किया गया 26 जनवरी 1950 को, तो ऐसा क्यों किया गया था? इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी कि कांग्रेस ने इस तिथि को 1930 में स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया था। देखिए हुआ क्या था कि कांग्रेस का जो अधिवेशन था, कौन सा अधिवेशन? लाहौर अधिवेशन। लाहौर अधिवेशन और कब का? उन्नीस सौ उनतीस का। इसी लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस में निर्णय ले लिया गया था कि अब हम हर साल क्या कर मनाएंगे? स्वतंत्रता दिवस मनाएंगे। और ये निर्णय ले लेने के बाद पहली बार छब्बीस जनवरी, छब्बीस जनवरी 1930 को जवाहरलाल नेहरू के द्वारा, जवाहरलाल नेहरू के द्वारा कहाँ? लाहौर में ही रावी नदी के तट पे, रावी नदी के तट पे सर्वप्रथम जवाहरलाल नेहरू के द्वारा झंडा फहराया गया था। और इसी दिन से अभी तक 26 जनवरी को हम लोग गणतंत्र दिवस मनाते आ रहे हैं। ठीक है, आप बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। भारत के संविधान को निम्नलिखित में से सबसे अधिक किसने प्रभावित किया है? अब देखिए हम लोग पढ़ते हैं कि भारत के विदेशी स्रोत हैं, भारत संविधान के बहुत सारे विदेशी स्रोत हैं, लेकिन जो सबसे ज़्यादा प्रभावित किया है वो है भारत शासन अधिनियम 1935। यानी इसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा? भारत शासन अधिनियम 1935। अब देखिए कहा ऐसा जाता है कि लमसम संविधान का जो है 60% भाग वो यहीं से लिया गया, भारत शासन अधिनियम 1935 से। मतलब कहने का मतलब है कि जो तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे इसमें से लगभग लगभग 250 अनुच्छेद ऐसे थे जिनके या तो उसी में से उठा लिया गया इसका, या तो उसका कुछ पार्ट उसमें से लिया गया है। अब बात आता है इसके अलावा अमेरिका के संविधान से। तो अमेरिका के संविधान से क्या क्या लिया गया है? तो मौलिक अधिकार सबसे पहला मौलिक अधिकार लिया गया है। उसके बाद क्या लिया गया? न्यायिक पूर्वावलोकन, न्यायिक पुनरावलोकन, राष्ट्रपति एवं जो उन पे महाभियोग लगता है वो भी कहाँ से लिया गया है? अमेरिका से ही लिया गया है। इसके अलावा अमेरिका से और क्या लिया गया है? उपराष्ट्रपति, और इसके साथ ही साथ एक और चीज़ लिया गया है, वो है वित्तीय आपातकाल। ठीक है, अब बात करते हैं ब्रिटेन के। तो ब्रिटेन के संविधान से क्या लिया गया है? ब्रिटेन के संविधान से लिया गया है संसदीय शासन व्यवस्था, संसदीय शासन, एकल नागरिकता और क्या है एक मंत्रिमंडल व्यवस्था। तो ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है जो ब्रिटेन से लिए गए हैं। इसके अलावा बात करते हैं आयरलैंड की। तो आयरलैंड के संविधान से क्या लिया गया है? राज्य के नीति निदेशक तत्व। उसके बाद राष्ट्रपति द्वारा जो राज्यसभा में बारह सदस्य मनोनीत होते हैं वो भी कहाँ से लिया गया है? आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। ठीक है, अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर टेन। अब तक प्रस्तावना में कितनी बार संशोधन किया गया है? तो अब तक प्रस्तावना में सिर्फ एक बार संशोधन किया गया है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। अब देखिए इस प्रस्तावना को क्या कहा जाता है? इसी प्रस्तावना को संविधान की कुंजी भी कहा जाता है, संविधान की कुंजी। और ये जो एक बार जो संशोधन हुआ था कब हुआ था? बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में। और इसमें प्रस्तावना में जोड़ा क्या गया था? तीन शब्द जोड़े गए थे। वो तीन शब्द कौन कौन से थे? समाजवाद, पंथ निरपेक्ष और एक और जोड़ा गया था जो था राष्ट्र की अखंडता। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, नए राज्यों के निर्माण अथवा वर्तमान राज्यों की सीमाएं बदलने की शक्ति किसकी है? तो इसके, इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी संसद के पास। ठीक है, और कौन से अनुच्छेद के अनुसार है? तो अनुच्छेद दो और तीन के आधार पर है। ठीक है, देखिए संविध इससे संबंधित विधेयक है, राष्ट्रपति को पूर्व अनुमति पे ही संसद पे रखा जाएगा। अगर नए राज्यों के निर्माण अथवा वर्तमान की कुछ बात हैं तो वो राष्ट्रपति के पूर्व अनुमति के साथ के बाद ही संसद में इसको क्या किया जाएगा, पेश किया जाएगा। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा question number twelve. Question number twelve हमारा क्या कह रहा है कि भारत में से निम्न राज्यों के गठन का सही क्रम बताइए। तो देखिए जब तक हमें ये नहीं पता होगा कि ये कब कब गठन हुआ है तब तक हम इसका क्रम नहीं बता पाएंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं आंध्र प्रदेश की। ठीक है, किसकी बात कर रहे हैं? आंध्र प्रदेश की अगर हम बात करते हैं तो आंध्र प्रदेश कब गठन हुआ है? उन्नीस सौ तिरपन में। ठीक है, और उन्नीस सौ तिरपन में गठन हुआ है तो यह राज्य जो था, कभी-कभी ऐसा भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सा वह राज्य है जो स्वतंत्र भारत में भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य था। तो भाषा के आधार पर गठित होने वाला स्वतंत्र भारत का पहला राज्य कौन था? यही आंध्र प्रदेश था। इसके बाद अगर बात करते हैं महाराष्ट्र की, तो महाराष्ट्र का गठन कब हुआ है? उन्नीस सौ साठ में।
पंजाब का गठन कब हुआ है? पंजाब का हुआ है उन्नीस सौ छियानवे में। और उसके बाद किसका गठन हुआ है? उसके बाद गठन हुआ है नागालैंड का। मतलब नागालैंड का कब हुआ है? उन्नीस सौ बासठ में हुआ है। अब ये जो उन्नीस सौ बासठ में हुआ था ये किसमें? तेरहवां संशोधन के कारण। तो इसके बाद जो इसका सही ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर एक। चलिए फिर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो है कि हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन। भारत सरकार ने भारत रत्न तथा पद्मश्री की उपाधियां संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत प्रारंभ की थी? तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद 18। अब देखिए अनुच्छेद 18 को हम लोग एक चीज़ और बोलते हैं, अनुच्छेद 18 कभी-कभी ये भी पूछा जाता है कि उपाधियों का अंत किस में है। तो उपाधियों का अंत किस में है? उपाधियों का अंत भी जो है वो भी अनुच्छेद 18 में है। ठीक है, अब इसमें हुआ क्या था कि कोई भी इस अनुच्छेद 18 में ये कहा गया है कि सेना और विद्या ये दो चीज़ को छोड़कर राज्य और किसी भी चीज़ पर उपाधि नहीं दे सकता है। ठीक है, और दूसरा चीज़ कि भारत का कोई भी नागरिक अगर भारत के कहीं और से उसको कोई अवार्ड लेने के लिए या कोई पुरस्कार लेने के लिए उसको आमंत्रित किया जाता है तो वो राष्ट्रपति के बिना अनुमति के वो नहीं जा सकता है भारत के बाहर किसी भी अन्य देश से। और साथ ही साथ इसमें एक चीज़ और शुरू किया गया था, जितने भी हैं जैसे कि आप भारत रत्न, पद्म भूषण, पद्म विभूषण, पद्म श्री, फिर जैसे सेना में मिलता है परमवीर चक्र, महावीर चक्र, वीर चक्र, ये सब किसके थ्रू शुरू हुआ है? अनुच्छेद 18 के थ्रू ही स्टार्ट किया गया है। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 14। भारत में सिखों को कृपान पहनने की अनुमति है, उन्हें ऐसा करने की अनुमति किस मौलिक अधिकार के अंतर्गत दी गई है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार पर। अब देखिए मौलिक अधिकार की अगर हम बात करते हैं तो मौलिक अधिकार से एक चीज़ तो पता चल गया होगा कि अनुच्छेद 12 से 35 भाग 3 और कहाँ से? अमेरिका से लिया गया है। ठीक है, अब ये जो अनुच्छेद 25 है, इसमें 12 से 35 में एक अनुच्छेद 25 है, ये अनुच्छेद 25 है, यही अनुच्छेद ये कहता है कि सभी नागरिक अपने मन से कोई भी धर्म को मान सकते हैं, उसका प्रचार प्रसार कर सकते हैं तथा धार्मिक क्रियाकलाप को पालन करने के लिए वो स्वतंत्र हैं। तो इसीलिए इसका सही आंसर हो जाएगा धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 15। मौलिक अधिकार के उल्लंघन के लिए किसी भी नागरिक को सीधे सर्वोच्च न्यायालय में जाने का अधिकार है, यह अधिकार उसे किस अनुच्छेद के द्वारा दिया जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद 32। अब देखिए मौलिक अधिकार के उल्लंघन के लिए वो दोनों जगह जा सकता है, हाई कोर्ट में भी जा सकता है, उच्च न्यायालय में भी और सुप्रीम कोर्ट में भी जा सकता है, सर्वोच्च न्यायालय में भी। ये जो हाई कोर्ट है और ये सर्वोच्च न्यायालय है, तो सर्वोच्च न्यायालय भी पांच तरह का रीट जारी कर सकता है और हाई कोर्ट भी पांच तरह का रीट जारी कर सकता है। सर्वोच्च न्यायालय जो जारी करेगा वो अनुच्छेद 32 के तहत और हाई कोर्ट जो होगा वो करेगा 226 के तहत। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 16। किसके कार्यकाल में संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकारों की सूची से हटा दी गई है? तो हटाया कब, इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, मोरारजी देसाई। अब देखिए संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार से हटाया कब गया था? हटाया गया था फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट जो हुआ था 1978 में, ठीक है। तो 1978 में किसकी सरकार थी आपको पता ही होगा कि मोरारजी देसाई जो थे वो कब से कब थे? 1977 से लेके 1979 तक। अब मोरारजी देसाई के बारे में एक और चीज पूछा जाता है, ये क्या थे? ये पहली बार गैर कांग्रेसी सरकार थी भारत में, गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री थे और गैर कांग्रेसी सरकार थी। और मोरारजी देसाई एक पहले इंसान थे जो प्रधानमंत्री पद से त्याग देने वाले भी प्रथम प्रधानमंत्री थे, ठीक है। और इनसे पहले किनका, कौन प्रधानमंत्री थे? इनसे पहले इंदिरा गांधी थी 1966 से लेके 1977 तक, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 17। राष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित झगड़ों का फैसला कौन करता है? तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, सर्वोच्च न्यायालय। अब देखिए राष्ट्रपति का पद किसमें है? राष्ट्रपति का पद है अनुच्छेद बावन के तहत। बावन में पद है, तिरपन में उनकी कार्य एवं शक्ति है, चौवन में उनका निर्वाचन है और पचपन में उनकी निर्वाचन की रीतियां हैं। लेकिन अनुच्छेद इकहत्तर के आधार पर, किस पे? अनुच्छेद 71, 71 के आधार पर राष्ट्रपति और साथ ही साथ उपराष्ट्रपति, ठीक है, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति इन दोनों के निर्वाचन से संबंधित कोई भी अगर विवाद होगा तो वो सिर्फ और सिर्फ कहाँ जाएगा? सर्वोच्च न्यायालय में जाएगा। कितने अनुच्छेद के तहत? अनुच्छेद इकहत्तर के तहत, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 18। कानूनी तौर पर युद्ध की घोषणा करने तथा शांति स्थापित करने का अधिकार किसे प्राप्त है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा राष्ट्रपति। क्यों? क्योंकि राष्ट्रपति जो होता है वो क्या होता है? तीनों सेनाओं का प्रधान सभा सेनापति होता है, प्रधान सेनापति होता है। और इसीलिए किसी देश के साथ युद्ध हो या शांति हो, इसकी घोषणा कौन करेंगे? राष्ट्रपति करेंगे, ठीक है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 19। संसद द्वारा राष्ट्रीय संकट का अनुमोदन करने की समय सीमा क्या है? अब देखिए इसके जो सही आंसर होगा वो होगा एक माह यानी 30 दिन, ठीक है। अब राष्ट्रपति की ये कौन सी शक्तियां हैं? आपातकाल लगाना है जो राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियों में आता है कि वो राष्ट्रपति तीन तरह के आपातकाल लगा सकता है। पहला तीन सौ बावन के तहत राष्ट्रीय आपात, तीन सौ छप्पन के तहत राष्ट्रपति शासन और 360 के तहत वित्तीय आपातकाल। लेकिन ये जो आपातकाल है, राष्ट्रीय आपात जो है, उसको एक माह के अंदर मतलब 30 दिन के अंदर संसद की अनुमति आवश्यक है। मतलब 30 दिन के अंदर वो क्या होना चाहिए, संसद की अनुमति से दो बटा तीन बहुमत से पास हो जा सकता है। और एक बार में कितने के लिए, छः माह के लिए हम बढ़ा सकते हैं एक बार में, ठीक है।
चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। अब तक भारत के राष्ट्रपति ने वीटो का प्रयोग केवल एक बार किया है, लेकिन कब किया है? तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो है ऑप्शन नंबर सी, भारतीय डाक संशोधन विधेयक पर किया है। अब देखिए इस समय राष्ट्रपति थे कौन? इस समय राष्ट्रपति थे ज्ञानी जैल सिंह। कभी-कभी ये भी आता है कि किसने सर्वप्रथम किया था, तो ज्ञानी जैल सिंह ने किया था। ये हमारे देश के सातवें राष्ट्रपति थे। इनका जो टेन्योर था वो था उन्नीस सौ बेरासी से लेकर उन्नीस सौ सतासी तक, ठीक है। और इस समय जो प्रधानमंत्री थे वो थे राजीव गांधी। राजीव गांधी का टेन्योर था उन्नीस सौ चौरासी से लेकर उन्नीस सौ नवासी तक। तो ये राजीव गांधी के समय में ही एक विधेयक आया था, भारतीय डाक संशोधन विधेयक। कब पारित हुआ था ये विधेयक? उन्नीस सौ छियासी में। यह संसद द्वारा पारित हो गया था, लेकिन राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह जो थे उस पर क्या किए थे, अपने पॉकेट वीटो का प्रयोग कर दिया था, ठीक है। Thanks for watching, be safe. अभी तक अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए।